This is about the atmospheric nitrogen. क्या आप जानते हैं एटमॉस्फेयर में 78% नाइट्रोजन है, लेकिन ये नाइट्रोजन इनर्ट है, नॉन रिएक्टिव है। प्लांट इसको डायरेक्टली N2 के फॉर्म में कंज्यूम नहीं कर सकते हैं। तो प्लांट को चाहिए कुछ ऐसी कन्वर्टेबल फॉर्म जिसके कारण वो उसको कंज्यूम कर सके। तो इसके अंदर हमें हेल्प करते हैं वही माइक्रोब्स। माइक्रोब्स जैसे कि नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया जो कि लेग्यूम रूट ऑफ नोड्यूल्स इसके अंदर रहते हैं, ये क्या करते हैं, ये हेल्प करते हैं अमोनिफिकेशन। अमोनिफिकेशन वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा नाइट्रोजन कन्वर्ट हो जाती है अमोनिया के अंदर, that is NH3 और अमोनियम आयन NH4 positive. फिर जो नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया होते हैं वो क्या करते हैं, उसको कन्वर्ट, कन्वर्ट कर देते हैं नाइट्राइट में। नाइट्राइट होता है NO2 negative and then nitrifying bacteria उसको कन्वर्ट कर देते हैं नाइट्रेट्स में, और नाइट्रेट होता है NO3 negative. उसके बाद वो एसिमिलेट हो जाता है, प्लांट के अंदर कंज्यूम हो जाता है। और nitrogen is very very important for the plant growth and chlorophyll formation and it have a too much role in plants. और कुछ डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया उसको दोबारा से कन्वर्ट कर देते हैं atmospheric nitrogen में। इसके अलावा डिकम्पोजर भी बहुत ही बड़ा रोल प्ले करते हैं। डिकम्पोजर दो टाइप के हैं, एक होते हैं एरोबिक और एक होते हैं एनारोबिक। एरोबिक मतलब जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में काम करेगी और एनारोबिक जो विदाउट ऑक्सीजन की प्रेजेंस में काम करेगी। डिकम्पोजर मतलब बड़े-बड़े कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस को ब्रेक डाउन करना सिंपल फॉर्म के अंदर। तो डिकम्पोजर कॉम्प्लेक्स जो प्लांट प्रोडक्ट थे उनको दोबारा से अमोनिया के अंदर कन्वर्ट करते हैं। This is all about the nitrogen cycle.